साथ श्रीयकाल जी, साथे चैनल दे त्वाड़ा एक्वाल फिर बहुत स्वागत है बारा महीन दा अपना अपना एक अलग महत्व है ते आओ देख दे हाँ त्वाड़े जनम वाले महीने ते त्वाड़े व्यक्तित ते कि गुण, केरे गुण अपने आप आगए हन जनमें लोका दी किस्मत बहुत तेज होंदी है ऐस सब कुछ आज अपने वीडियो वीज असी तो आनो दसांगे ते वीडियो नो आंक तक जरूर देखना जी जे चैनल दे नवी आएगो ते चैनल नो सब्सक्राइब कर लो जी ते वीडियो चैंगे लगे, लाइक, शियर जरूर करना ते कमेंट जरूर लिखना कि तो आनो आज दी वीडियो किस तरह लगी ते सब तो पहला शुवी कर दे हां महीना जन्वरी जन्वरी दा महीना आपने खुश नुवा मौसम दी वास्ते बहुत जान्या जान्दा है ते इस महीने बीच पैदा होन वाले लोग बहुत ज़्यादा खूपसूरत होन्दे हन एनादी कप्ड़या वीच खास रूची होन्दी है ते फैशन दी समझता एनादे वीच बहुत ही जादा होन्दी है इस महीने जन्वरी लोग या बच्चे बहुत ही ज़्यादा एमोशनल होन्दे हन अपने फिलिंग्स नुँ अपने मान दे अंदर दबा के रखते हन एनादे मन वीच की चल दिया है एपता करना बहुत ही मुश्किल होन्दा है ते एन लोग बहुत ज़्यादी बोर हो जान्दे हन क्योंकि ए उर्जानल परे होन्दे हन एलो बहुत ज़्यादा इमोशनल होंदे कारण बहुत जल्दी हर्ट भी हो जान्दे हन सब तो वड़ी गल एना दे किस्मत बहुत ही ज़्यादा तेज होंदी है एना दा परमात्मा उत्ते बहुत ज़्यादा विश्वास होंदा है ते परमात्मा दीवी किरपा एना दे उत्ते बहुत होंदी है ते हून गाल करदे हां फरवरी दे महीने दी फरवरी दे महीने वीच जन्मे बच्चे काट गाल करन वाले होंदे हां पर किसमत दे मामले वीच ए बहुत ही ज़ादा टेज होंदे हां एह लोग समझदार ते इंटेलिजन्ट होंदे हां एना नू समझ पाना आसान नहीं है इस महीने विच जन में लोकांदा व्यक्तित तव बड़ा ही आकशक होंदा है जिस वेले तो आनू लगेगा कि असी इना नू पूरी तरह समझ लेया है ते उना दी एक अलग ही परसनेल्टी विखर के तोड़े सामने आ जाएगी पर इस दे नाल नाल एना लोकांदी सिक्स अपील एना दी परसनेल्टी दा प्लस पॉइंट होंदा है ए बहुत ही शांत दे शर्मीले सभावते होंदे हां जेकर एना लोकांदी उत्ते बहुत जादा रिस्ट्रिक्शन्स लगाए जान ता ए बहुत जल्दी उस गल्दा विरोध कर दे हां एक जगा बंद के एड लोग नहीं रह सकते ए लोग अपने आसपास दे लोकांदी खुश रख दे हां ते नाल नाल ए लोग बहुत ही खर्चीले होंदे हां मार्च महीने वीच जन्मे बच्चे बहुत ही काट बोलन वाले होंदे हां पागशाली दे मामले वीच एना दे उत्ते थोड़ी काट किरपा होंदी है लेकिन जदो ए अपने इदते आजान जो सोच लें ता उसनों पूरा करके ही रख दे हान अपनी किस्मत नो फुद बदलन वाले इंसान हों दे हान बहुत ही जिद्धी किसंदे इंसान हों दे हान एना लोका नो गुसा बहुत जल्दी आंदा है पर ए लोग विश्वास से काबिल कट हों दे हान क्योंकि ए अपने इमोशन्स अंदर दबा के रख दे हान अपना असली चैरा सामने नहीं लेान दे हान अप्रेल महीने वी जन में बचे कुछ अलग किसंदे हों दे हान ए लोग हर प्रस्थिती वीच हर सिचुएशन वीच अपना बैलेंस बना के रख दे हान पागशाली दे मामले वीच एनादा कोई मुकाबला नहीं कर सकता सो विचों सो परसेंट बच्चे अप्रेल दे महीने जन में वाले बच्चे बहुत ही ज़ादा पागशाली हों दे हान और जिस कामनों हाथ लगान दे हान ओ काम सोना बन जान दा है और इस काम वीच उनानों काम याभी मिलदी ही मिलदी है इस महीने जन में लोग बहुत ही मजाकिय सभावदे हों दे हान बहुत जल्दी सार्यांदा दिल जित लेंदे हन। एना दे वीच आत्मी विश्वास बहुत ही जादा होंदा है ते दूसरे वास्ते द्यालुता दे हन किसी दूँद दुखी नहीं देख सकते हन। माई दे महीने वीच जनमें बच्चे बोहुत ही जादा गुसे वाले होंदे हन। उना दे वास्ते अपनी अलग ही दुनिया होंदी है। उना दे अनुसार जो ओ बोल लगदे हन। ओ ही सही होंदा है। पाक्षाली दे मामले वीच ए लोग 70 परतिशत पाक्षाली हुन्देहन एस महीने वाले लोकानों सपने देखना बहुत अच्छा लगदा है आपने तो अपोजेट सेक्स वालेयां दे नाल एनादी नहीं बन दी है उना देना दोस्ती करना और दोस्ती करन वीच उनानों बहुत टाइम लगदा है खाना बनाना एनादी हो भी होंदी है बहुत अच्छा खाना इस महीने वीच जन्मे वे लोग बनान देहन एना नो कारविच रहना अच्छा लगदा है और एना दे कन वीच दर्द हमेशा कन दी बिमारी होंदी है जून महीने वीच जन में बच्चे जन में लोग बहुत ही ज़ादा सस्पीशियस होंदे हैं एना दे ना जहन वीच सब नो बहुत ही मज़ा आंदा है एना लोका वीच बहुत ज़ादा आत्मिश्वास रणदा है पर कदी कदी एना लोका नो दिल दियां फिलिंग्स नहीं समझ आदियां ते दूसरे नो अंजाने वीच दुख पहुंचा दे हन इस महीने वीच जन में लोग हमेशा नोक्री ही करन वीच विश्वास रखते हन जेकर बिजनस करनगे ता उदे वीच ओ फेल हो जान दे हन काम्याबी या पाक्षाली दे मामले वीच ए असी प्रतिश्यत मनने जान दे हन अना दा अपने गुस्से दे उत्ते बिलकुल काबूर नहीं हून दा है गुस्से वीच ए कुछ भी कर दन दे हन लेकिन बाद वीच ए नो पचतावा हों दा है जेकर कोई गल्ती करके एना तो माफी मंगे ता ए बहुत जल्दी माफ कर दन दे हन जुलाई महीने वीच जन्मे बच्चे जन्मे लोग बहुत ही मिलन सार होंदे हन पर गुसे दे मामले वीच एनादा कोई तोर नहीं है मन दे शान लेकिन गुसा बहुत तेज आवाज बहुत तेज हर किसी नो अपना दोस्त बना लेंदे हन हर किसी ते बहुत जल्दी विश्वास कर लेंदे हान मेनत करन वीच बिलकुल नहीं कबरांदे हान पाकशाली दे मामले वीच ए 95% मनने जानदे हान अपनी लाइफ नो बहुत ही सिस्टेमेटिकली रख दे हान सब नाल अच्छी तरह रेंदे हान पर जेकर कोई उनानू तोखा देवे ता उसनू छड़दे भी नहीं हान अगस्त महीने वाले लोग बहुत ही अच्छी सभावाले होंदे हान ते ऐ बहुत बहादूर भी होंदे हान खत्रया नाल खेरना एनानू बहुत अच्छा लगदा है किसे नू दुख पहुंचाना एन सोच भी नहीं सकते एना नू कोई एक वाली काम करनवस्ते बोलेगा ता ए उसनू ना भी नहीं बोल सकते हान खाना बनाना, डांस करना एस सब एना लिया फोबिस होंदे हान ए बहुत ही तेज दिमाग वाले होंदे हान ते पाग शिल्दे मामले वीच एह 100 आउट ओफ 100 मनने जान दे हन। सितंबर महीने वीच जन में लोग बहुत जादा सोने हन खुबसूरत हन दे हन। एह लोग जल्द बाजी वीच कैसला लैनवाले हन दे बाद वीच पच्चतां दे हन। इस महीने वीच जन में लोका दा विदेश जान दा बहुत जादा योग हन दा है। पड़ाई दे मामले वीच एह बहुत अगे हन दे हन एना दा दिमाज बहुत तेज हन दा है। हर एक चीज वीच एह अगे हन खेला दा वी अगे एना दा फ्यूचर बहुत हन दा है। फ्यूजर वीच एह लोग कोई वड़े स्पोर्ट्समेन या खिलाडी बन सकते हन। एना नो आपने नाल बहुत ज़्यादा प्यार होंदा है, ते कोई एना दी तारीफ करें, उस महाल वीच रहना एह लोग बहुत पसंद करते हन। एह लोग बहुत बहादूर होंदे हन। ते नम्या जीजा करन वीच बड़े ही ज़्यादा उत्सुप करन दे हन। पाक्षाली दे मामले वीच एह लोग 60% मनने जान दे हन। अक्टूबर महीने वीच जन में लोग बहुत ही उदासीन होंदे हन। उदास किसंदे हन। पराई वीच एना दा बहुत ज़्यादा दिमाग होंदा है, बहुत ही ज़्यादा इंटेरिजेंट होंदे हन। किस्मत दे मामले वीच एना नू 100% मन्या जान दा है। एना दा जिस कार वीच व्यादा है उस कार दा अक्षा ही बर जान दा है पाव। उस कार वीच अगर गरीबी होईगी ता अमीरी आ जाएगी। एना नू भी समझ पाना बहुत मुश्किल गल है, जो दिल वीच है ओ बाहर नहीं लेंदे हन। एक किसम दे शेख चिल्ली होंदे हन। उदास महाल नू खुश्णुमा महाल बनान वीच माहिर होंदे हन। नवंबर महीने वीच जन में लोग बहुत ज़्यादा इमानदार होंदे हन। एक जिस किसी काम नू फर लेंदे हन। उसनू खतम करके ही सालेंदे हन। एन लोग कई बाल खतरनाक वी साबित होंदे हन। एना दी सिक्स अपील ही एना दा हथियार होंदी है। एंढे लोग बहुत जल्दी हर्ट हो जानदे हन छोटी-छोटी गल्द एना नू बहुत जल्दी रोना आ जानदा हैं किस्म ते मामले वीच एना नू सो विचो 75 प्रतिशत मन्या जानदा हैं दिसंबर महीने विच जन में लोग बहुत ज़्यादा खुबसूरत होंदे हां, ए बहुत जल्दी दुज्यादी गल्ला विच आ जान दे हां, बहुत ज़्यादा इंफ्लुएंस होंदे हां, एनादे विच कम्पिटिशन दी पावना बहुत ज़्यादा होंदी है, ते कम्प बाजी विच कर दे हान किसमत दे मामली विच एना नू सो विच जो नब्य प्रतिशत पाया जन्दा है एना लोका दे नाल समा बिताना अच्छा लगता है पर एना नू समझना बहुत ही ओखा हुन्दा है एना लो महोल नो बहुत हलका बना दे हन एना दी मजा करन दी बहुत आदत होंदी है एना लो किसे नूवी तकलीफ नहीं पहुंचा सकते बलकि किसी दा दुख देखके दुखी हो जान दे हन दे उना दा दुख दूर करन दी कोशिश कर दे हन एना दे हाथ दी विच पैसे दी लगी बहुत वड़ी होनी है